नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। अमेठी में 11 मई को मतदान होना है और मतदान के बाद मतपेटी को राजकीय बालिका इंटर कॉलेज अमेठी में रखा जाएगा, जिसको लेकर मतपेटी स्थल का आज अमेठी डीएम ने औचक निरीक्षण किया और मतपेटी स्थल का निरीक्षण कर वहां की देखरेख और सुरक्षा व्यवस्थाओं का जायजा लिया है। वहां के संबंधित अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दिए हैं। नगर पंचायत में आगामी चुनाव के मतदान को लेकर जिला अधिकारी अमेठी ने राजकीय बालिका इंटर कॉलेज का औचक निरीक्षण किया। सभी गतिविधियों पर ध्यान रखने के आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए गए हैं।
निर्वाचन की तैयारियां हैं, उधर ट्रेनिंग हो रही है, जहाँ पे स्ट्रांग रूम बनना है और जहाँ मतगणना होनी है वो मैं देखने आया था। स्थानीय अमेठी के क्षेत्राधिकारी और उप जिला मजिस्ट्रेट यहाँ पर हैं, तो उनको तैयारियों के संबंध चर्चा किया गया, क्या कराना है और कैसे कराना है, कहाँ लोग पॉलिटिकल पार्टी के लोग बैठे हैं, कहाँ काउंटिंग होगा, कैसे होगा, ये सब चर्चाएं थी। स्थल निरीक्षण था।
सर, चुनाव में जो है तमाम तरीके के वो आते हैं, जैसे प्रत्याशी को जनता को लुभाने का वोटर का वो होता है, साड़ी या पैसा इस तरीके से, इसके लिए किस प्रकार की व्यवस्थाएं की गई हैं?
आपको पता है, सबको, सब अखबारों में छपा, आपको पता है आचार संहिता लागू है, कहीं कोई शिकायत मिले तो कठोर कार्रवाई की जाएगी। अभी कल 5 लाख रुपया मिला है, वो बता नहीं पाया कहाँ लेके जा रहे हैं, जब्त कर लिया गया।
गोरखपुर में निकाय चुनाव को लेकर प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट है। 4 मई को मतदान होना है और निकाय चुनाव के मद्देनजर गोरखपुर रेलवे स्टेशन पर सघन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा था। इसी दौरान मुखबिर की सूचना पर जीआरपी पुलिस ने 2 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया। पकड़े गए अभियुक्त फेकन मंडल पुत्र बेचन मंडल निवासी महाराजपुर नया टोल पोस्ट कल्याणी थाना तलझाड़ी जिला साहिबगंज झारखंड और दूसरा अभियुक्त मोहम्मद शमीम बताया जा रहा है, जो कि बस्ती थाना कालीचायक जिला मालदा पश्चिम बंगाल का रहने वाला है।
आज नगर निकाय चुनाव को दृष्टिगत रखते हुए प्रातःकाल जीआरपी के हमारे कर्मियों द्वारा और हमारे सर्विलांस और क्यूआरटी के द्वारा चेकिंग की जा रही थी। उसी बीच ये पता लगा कि प्लेटफार्म नंबर 2 पर नरकटियागंज जाने के लिए दो लोग हैं। एक का नाम फेकन मंडल था, दूसरे का नाम मोहम्मद समीउल शेख है। इन दोनों लोगों के बैग की चेकिंग की गई तो इनके पास से 60 महंगे मोबाइल, जिनकी कीमत लगभग 15 लाख रुपया होगी, बरामद हुआ। जब इनसे पूछताछ की गई तो इन्होंने बताया कि हम लोग आजमगढ़, मऊ, बड़हलगंज, मोहम्मदाबाद आदि स्थानों से और रेलवे स्टेशन और रेलवे से भी चोरी करते हैं लोगों के मोबाइलों का। जब इकट्ठा हो जाता है तो इसको लेकर के मालदा जाते हैं। इसमें जो समीउल शेख है, इसका घर मालदा में है, पश्चिम बंगाल में। फेकन मंडल का घर।
मुजफ्फरनगर में 4 मई को नगर निकाय चुनाव का मतदान होना है। इसको लेकर जिला प्रशासन द्वारा सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। मतदान स्थलों की खबर पोलिंग पार्टियों को रवाना कर दिया गया है, जो मतदान स्थलों पर पहुंचकर अपनी तैयारियों में जुट गई हैं। जनपद कवच 54 सेक्टर और 20 जोन में बांटा गया है, जिसमें 9 जोनल मजिस्ट्रेट को 4 सुपर जोनल मजिस्ट्रेट लगाए गए हैं। एडीएम प्रशासन नरेंद्र बहादुर सिंह ने जानकारी देते हुए बताया है कि नगर निकाय चुनाव का मतदान होना है 4 तारीख को, जिसमें 10 स्थलीय निकाय है, जिसको लेकर पोलिंग पार्टियां मतदान स्थलों की ओर रवाना हो चुकी हैं, जिनमें से 3 नगर निकाय की पोलिंग पार्टियां नवीन मंडी स्थल से रवाना हुई हैं, 3 बुढ़ाना तहसील से रवाना हुई और खतौली नगर निकाय की पोलिंग पार्टियां कबूल कन्या इंटर कॉलेज से रवाना हुई। वहीं 3 नगर निकाय की पोलिंग पार्टियां जानसठ से रवाना हुई हैं। इनमें से जनपद को 54 शतक और 20 जोन में बांटा गया है। वहीं डीएम रैंक के 9 जोनल मजिस्ट्रेट बनाए गए हैं, 4 सुपर जोनल मजिस्ट्रेट बनाए गए हैं। मतदान स्थलों पर भारी पुलिस फोर्स भी तैनात किया गया है। साथ ही निगरानी के लिए सीसीटीवी कैमरे भी लगाए गए हैं। साथ ही चुनाव प्रचार के दौरान आचार संहिता का उल्लंघन करने वाले कई प्रत्याशियों के खिलाफ मुकदमे भी दर्ज किए गए हैं।
हमारे यहाँ कुल 10 स्थानीय निकाय है, जिसमें से 3 नगर निकायों की मुजफ्फरनगर मंडी से रवाना हो रही है और 3 नगर निकायों की बुढ़ाना डीएवी इंटर कॉलेज से, खतौली नगर पालिका की कबूल कन्या इंटर कॉलेज और जानसठ में 3 जो हमारी लोकल बॉडी है उनकी पार्टियां रवाना हो रही हैं। सभी ने सामग्री प्राप्त कर लिया है, मिलान कर रहे हैं लोग। कुछ ही देरों में सभी लोग अपने अपने वाहन से अपने बूथों पर पहुंचेंगे और हम लोगों ने सारी तैयारियां अपनी पूरी कर ली है। पूरे जनपद को हम लोगों ने 54 सेक्टर में 20 जोन में बांटा हुआ है और इसके ऊपर हम लोगों ने सुपर जोनल मजिस्ट्रेट भी एसडीएम रैंक के अधिकारी 9 लगाए हैं।
उत्तराखंड में सत्तारूढ़ व बीजेपी सरकार के कैबिनेट मंत्री द्वारा ऋषिकेश में युवक के साथ मारपीट किए जाने के संबंध में कांग्रेस ने मंत्री के इस्तीफे की मांग उठाई। उत्तराखंड राज्य सरकार के कैबिनेट मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल द्वारा मंगलवार को ऋषिकेश में आम नागरिक के साथ खुलेआम मारपीट किए जाने की कांग्रेस पार्टी ने घोर निंदा करते हुए भाजपा सरकार के मुख्यमंत्री से मांग की कि ऐसे मंत्री जिसने आम नागरिक के साथ दुर्व्यवहार किया है, ऐसे मंत्री से नैतिकता के आधार पर तत्काल इस्तीफा लेना चाहिए। मुख्यमंत्री से कांग्रेस पार्टी ने मांग की है कि आरोपी मंत्री को तत्काल प्रभाव से मंत्रिमंडल से हटाया जाए। इसी क्रम में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष करण मेहरा के निर्देशानुसार बुधवार को महाराणा प्रताप चौक पर काशीपुर महानगर कांग्रेस द्वारा मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और कैबिनेट मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल का पुतला दहन किया गया।
प्रदेश अध्यक्ष श्री करण मेहरा जी के आदेश अनुसार आज कांग्रेस पार्टी में पूरे उत्तराखंड में पुतला फूकने का कार्यक्रम किया गया है। क्योंकि उत्तराखंड प्रदेश के भाजपा के कैबिनेट मंत्री श्री प्रेमचंद अग्रवाल जी द्वारा जो एक घिनौनी हरकत की गई है, नागरिक के व्यक्ति के साथ थप्पड़ और मारपीट का किया गया है। हमारी कांग्रेस पार्टी की मांग है कि उस पार्टी के कैबिनेट मंत्री को, भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री को, ऐसे मंत्री को जो जनता के साथ दुर्व्यवहार करता है, कांग्रेस पार्टी घोर शब्दों में निंदा करती है।
कैबिनेट मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल की मारपीट से संबंधित वायरल वीडियो पर लगातार राजनीति हावी होती हुई दिखाई दे रही है। विपक्ष ने इसे अपना मुद्दा बना लिया है। कांग्रेसियों ने आज भारी बारिश के बीच मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल का पुतला फूका। इस दौरान मंत्री के खिलाफ कांग्रेसियों ने नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया। आरोप लगाया कि मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल तानाशाही करने में लगे हुए हैं। कई दफा उनकी इस प्रकार की हरकतें सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी है, जो बर्दाश्त करने लायक नहीं है। नैतिकता के आधार पर कांग्रेसियों ने मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल से इस्तीफा मांगा है। मारपीट करने के मामले में प्रेमचंद अग्रवाल पर मुकदमा दर्ज करने की मांग भी की जा रही है। ऋषिकेश की तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां पर कांग्रेसियों ने प्रेमचंद अग्रवाल का पुतला दहन किया है और लगातार मुकदमा दर्ज करने की मांग भी करते रहे।
प्रेमचंद अग्रवाल का पुतला फूका गया और एक नारा दिया गया। जिस तरह से प्रेमचंद अग्रवाल लगातार पिछले 15 सालों में एक के बाद एक बदतमीजियां करते, आम जनता के साथ एक के बाद एक बदतमीजियां करते हुए आ रहे हैं, उसी प्रकार से पहले तो मुंह से करते थे, आज उन्होंने कल उन्होंने हाथापाई कर दी है। और प्रशासन का रोल बड़ा नगण्य रहा, जिसके साथ मारपीट हुई उसी को रात भर बना के रखा और सुबह उसको छोड़ा गया, उसके घर पर छोड़ा गया। हमारी मांग है कि प्रेमचंद अग्रवाल के खिलाफ और उसके जेलर के खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए और मैं मुख्यमंत्री जी से मांग करूंगा।
देखिए, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि प्रदेश के कैबिनेट मंत्री और एक विधायक पद पर जो अभी हैं, पहले भी उनको देखा गया, कई मामलों में देखा गया जो उनका गुस्सा जो उनका नाक पर रहता है, मगर जो कल घटना हुई कि सड़क पर आप एक व्यक्ति पर हाथ उठा रहे हैं, उसको मार रहे हैं, और उसके बाद जो हुआ वो सबने देखा कि उस व्यक्ति को उठाकर ले जाया गया थाने पर और उसको।
गुजरात के सुरेंद्रनगर जिला थानगढ़ तालुका के पंचायत अध्यक्ष की कार दुर्घटनाग्रस्त हो गई। थानगढ़ से अहमदाबाद की ओर जा रहे उसी वक्त इसी किन्हीं कारणों की वजह से कार के स्टीयरिंग से वो काबू नहीं कर पाए, जिसकी वजह से दुर्घटना हुई है। कार दुर्घटना के समय कार में दो महिलाएं, दो पुरुष और एक बच्चा शामिल था। इस दुर्घटना में कार में सवार दोनों महिलाएं घायल हो गई हैं। इनमें से एक महिला पूरी तरह से घायल होने की वजह से 108 के माध्यम से सुरेंद्रनगर अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया। थाना तालुका पंचायत के अध्यक्ष, उनके बेटे, बहू और 3 अन्य लोग एक शादी के लिए अहमदाबाद जा रहे थे, तभी ओणा गांव के पास कार दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। हालांकि सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची है। सभी घायलों को अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया है। एलसीबी पुलिस ने लिबंडी के साको गांव की सीमा से बड़े पैमाने पर गुड्डी पासा जुए का पर्दाफाश किया है। सुरेंद्रनगर जिला पुलिस प्रमुख हरीश कुमार दांते ने लिबड़ी पीएसआई एनएच कुरैशी समेत 9 पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया। काफी समय से यहां के स्थानीय थाने की सीमा में गुड्डी पाशा जुआ खेलने के बावजूद इन्हें सस्पेंड किए गए हैं। उन्होंने ही कहा था कि उन्होंने किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं की, इसलिए लोगों को खासा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। लेकिन अब 38 लोग जो जुआ खेल रहे थे उनके पास से 24 लाख से ज्यादा नकद रुपए बरामद कर लिए गए हैं। 8 मोबाइल फोन बरामद किए गए हैं और 2 कार उनके पास से बरामद की गई है। देश का सर्वोच्च न्यायालय समलैंगिक कानून को मान्यता देने पर विचार कर रहा है, इसलिए देश में हाहाकार मचा हुआ है। समलैंगिक विवाह को मान्यता मिल जाती है तो परिवार व्यवस्था टूट जाएगी, ऐसा लोगों का कहना है। देश के कई विद्वान और कई बुद्धिजीवी चिंता व्यक्त कर रहे हैं। इस समय इस तरह के कायदे से इसके खिलाफ देश के सभी समुदाय के लोग जो हैं वो आवेदन पत्र भी दे रहे हैं, चाहे वो गुजरात की बात हो, उत्तर प्रदेश की बात हो, तमाम जगहों से इस तरह के आवेदन आ रहे हैं। इसी के तहत अनुसंधान में पालडी तालुका से नाडोदा राजपूत और तमाम लोगों ने एक आवेदन दिया है और इस पर रोक लगाने की मांग की है। उनका कहना है कि मान्यता नहीं देनी चाहिए, अगर ऐसा होता है तो फिर शादी की कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी। साथ ही साथ इससे कई लोगों की भावनाएं आहत हो सकती हैं। उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक पार्टियां एक दूसरे पर जुबानी हमला बोलने में लगी हुई हैं। आखिर निकाय चुनाव के सहारे ही तो 2024 के लोकसभा चुनाव का अंदाजा लगाया जा सकता है। इसी वजह से जो जुबानी हमले हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं और यही वजह है कि निकाय चुनाव में एक से बड़े एक दिग्गज नेता जिले जिले घूमकर वोटरों को अपनी ओर आकर्षित करने में लगे हैं। इसी को देखते हुए उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने इटावा में अपनी सभी प्रत्याशियों को जिताने के लिए विशाल जनसभा में पहुंचकर हिस्सा लिया। उन्होंने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि इटावा अपराध और गुंडागर्दी का गढ़ माना जाता था। प्रदेश में भाजपा सरकार आने के बाद से ही अपराधियों और माफियाओं पर नकेल कसी जा रही है। अब किसी भी वोटर को किसी से डरने की जरूरत नहीं है। आज आप निडर होकर वोट कर सकते हैं।
सही।
तीनों नगर पालिकाओं से पंचायतों से उत्तर प्रदेश के नगर निकाय चुनाव में जनता के आशीर्वाद से, कार्यकर्ताओं के परिश्रम से, देश और प्रदेश की भाजपा सरकार के द्वारा किए गए काम के कारण से लोगों में उत्साह है, इसलिए कमल खिल रहा है। साइकिल पंचर थी, उसका टायर ट्यूब भी खोलने के लिए जनता तैयार है। धन्यवाद।
झांसी चिरगांव बरल चंदन सिंह महाविद्यालय में एक ऐसी छात्रा जो अपनी शादी के मंडप पर से शादी बीच में ही रोककर पहले परीक्षा देने आई, सोनम पाल जिसका नाम बताया जा रहा है, जो कि गुलारा बीएससी सेकेंड ईयर की छात्रा है। एक तरफ सोनम का फाइनल ईयर का एग्जाम था और दूसरी तरफ जीवन की नई शुरुआत थी। नई शुरुआत करने से पहले ससुराल वालों ने अपनी बहू को पेपर देने की सलाह दी। उनके इस फैसले पर सोनम के परिजनों और पूरे विद्यालय परिसर में खुशी की लहर देखने के लिए मिल रही है। छात्राओं में भी ससुराल वालों के इस फैसले से काफी खुशी देखने को मिली। चंदन सिंह महाविद्यालय ये ऐसा विद्यालय है जहां पर बच्चे को आने से लेकर जाने तक की पूरी सुरक्षा की देखभाल की जाती है और विद्यालय परिसर के द्वारा 5 निःशुल्क बस सेवाएं दी गई हैं, जिससे बच्चों को उनके शहर तक छोड़ा जाता है, जिससे छात्राओं के माता पिता भी स्कूल परिसर से काफी खुश नजर आते हैं। मौरानीपुर नगर पालिका चुनाव में वोट खरीदने की कवायद शुरू हो चुकी है। विरोध करने पर बर्बाद कर देने की धमकी तक दी जाती है। वीडियो में आरोप लगाते हुए युवक का एक वीडियो वायरल हो रहा है। झांसी की तस्वीरें हैं और यहां पर वोट खरीदने की बात निकलकर सामने आ रही है। पूरा मामला मौरानीपुर नगर पालिका का है, जहां पर चुनाव में वोट खरीदने की कवायदें शुरू हो चुकी हैं और अगर आप विरोध करते हैं तो बर्बाद कर देने की धमकी तक दी जाती है। वीडियो आप देख रहे हैं, ये वीडियो तेजी के साथ वायरल हो रहा है, जिसमें वोट ना देने पर जान से मारने की धमकी तक दी जा रही है। मौरानीपुर तहसील के अंतर्गत आने वाले ग्राम पंचायत लुहर गांव के सिंदरा सिरक पर जाने वाली विद्युत लाइन मुख्य सड़क पर काफी नीचे झुक चुकी है, जिसके चलते सड़क से गुजरने वाले वाहन चालकों को काफी परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है, साथ ही साथ डर भी सता रहा है। आपको बता दें कि जहां ये लाइन झुकी हुई है उस सड़क से अधिकांश किसानों का और ट्रैक्टर चालकों का निकलना होता है, तो कहीं ना कहीं जब किसान ट्रैक्टर अपनी फसल या भूसा लेकर निकलता है तो उसके मन में कई प्रकार की अनहोनी की आशंका घर कर जाती है। स्थानीय लोगों के मुताबिक बिजली के झुके हुए तारों की समस्या आजकल से नहीं बल्कि कई सालों से है, लेकिन जिम्मेदारों के द्वारा इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया जाता। तो वहीं स्थानीय लोगों ने जिम्मेदार विभाग से रुके हुए बिजली तारों को सही किए जाने की मांग की है कि जो बिजली के तार झुके हुए हैं, जो टूटे हुए हैं, उनकी मरम्मत की जाए ताकि कोई बड़ा हादसा ना हो।
मेरा नाम नत्थू सिंह तोमर है।
जी, तुम्हारी ये पीछे जो लाइन निकली है, कई सालों से इस तरह देखी जा रही है, क्या है पूरा मामला और क्या परेशानियां होती हैं आप लोगों को?
जी। जी जी। परेशानी जो है बहुत ज़्यादा हो रही है। हमारे जो ख़ास तौर से किसान भाई हैं, उस समय इनका भूसा उठ रहा है और एक दो बार तो यहाँ घटनाएं होते होते बची हैं और बड़ी मुश्किल में जो है किसान लोग परेशान होकर के उनको कम कम भूसा लाना पड़ रहा है, नहीं तो अगर वो ज़्यादा भूसा लाते हैं तो इस लाइन से टकरा जाते हैं।
झांसी में आज जिला निर्वाचन अधिकारी जिलाधिकारी रविंद्र कुमार द्वारा डिस्पैच स्थल भोजला मंडी झांसी में पोलिंग पार्टियों की रवानगी का निरीक्षण किया गया। नगर निकाय चुनाव के लिए पोलिंग पार्टियां अपने मतदान केंद्र के लिए शांतिपूर्ण ढंग से रवाना हुई। जिलाधिकारी ने सभी को निर्देशित किया है कि शांतिपूर्वक निष्पक्षता से मतदान कराया जाए। मतदान कराते समय मतदाताओं को किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। मतदान शांतिपूर्वक और निष्पक्षता से हो, यही हमारा और सरकार का उद्देश्य है।
देखिए, अभी जनपद झांसी में 13 नगर निकाय में टोटल 632 बूथ हैं और सभी 632 बूथ की जो पोलिंग पार्टियां हैं उनका डिस्पैच नई मंडी भोजला से हो रही है, जहां हम लोग खड़े हैं। सभी पार्टियां बस के माध्यम से, छोटी बड़ी बस जहां जो ज़रूरत है उसी बस में पोलिंग पार्टियां और पुलिस फोर्स जा रही हैं, ताकि पोलिंग पार्टी और पोलिंग मटेरियल की सुरक्षा सुनिश्चित किया जाए। और पोलिंग के बाद संबंधित तहसील में जो स्ट्रांग रूम बने हैं जहां मतगणना होंगी, वहां पे पोलिंग पार्टियां जाके अपना सामान जमा करेंगी, पुलिस फोर्स भी जाएंगी और वहां पे सीलिंग के बाद फिर पुलिस फोर्स और पोलिंग पार्टियां अपने अपने घर रवाना होंगी।
झांसी जनपद में नगर निकाय चुनाव 4 तारीख को होना है, जो प्रथम फेज में आ रहा है। आज हम लोग जो भोजला मंडी में हैं, जो जहां से पोलिंग पार्टी को रवाना किया जा रहा है, 90% लोग अभी पूरा पोलिंग का जितने सामग्री है वो सब कलेक्ट कर चुके हैं। अभी धीरे धीरे रवाना हो रहे हैं। हमारा चुनाव को लेके जो चुनाव मानक है उसका अनुसार जो फोर्स डिप्लॉयमेंट है हर जगह कर चुके हैं। हालांकि हम लोग एक्स्ट्रा भी दिए हैं, जहां पे 3 बूथ, 4 बूथ, 5 बूथ और 6 बूथ है, वहां पे एक महिला कांस्टेबल एक्स्ट्रा भी दिए हैं, ताकि वहां महिला कंपोनेंट या महिला कोई अगर कोई किसी को कोई दिक्कत है तो उसको हैंडल करने के लिए। इसके अलावा जो हम लोगों को जो पैरामिलिट्री फोर्स है उसमें एक कंपनी CSF मिली है, 2 कंपनी एक सेक्शन PSC भी मिली है।
हमीरपुर पहुंचे प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने जनसभा को संबोधित किया। ब्रजेश पाठक ने भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में वोट मांगे हैं। ब्रजेश पाठक ने जनपद के सभी नगर पालिका परिषदों, नगर पंचायत, पार्टी के अधिकृत सभी सभासद उम्मीदवारों के समर्थन में वोट मांगे। अपने संबोधन के दौरान समाजवादी पार्टी और विपक्ष पर जमकर बरसते हुए नजर आए। ब्रजेश पाठक ने कहा कि मोदी जी ने कश्मीर से धारा 370 हटाई, 3 तलाक का बिल कराया, पारित कराया और राम मंदिर का जो वादा किया था वो भी पूरा किया है। अखिलेश यादव एयर कंडीशनर कमरे में बैठकर राजनीति करते हैं। ब्रजेश पाठक शहर कोतवाली क्षेत्र के पुराने तहसील ग्राउंड में पहुंचे थे, जहां पर जनसभा का कार्यक्रम रखा गया था। महोबा में दूसरे चरण के चुनाव का प्रचार गति पकड़ चुका है। आज बीजेपी प्रत्याशियों के पक्ष में वोट मांगने के लिए सूबे के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक चरखारी कस्बा पहुंचे। नगर निकाय चुनाव में भाजपा के नगर निकाय प्रत्याशियों के प्रचार में आज ओल्ड पैलेस चरखारी मैदान में आयोजित सभा में कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। हेलीकॉप्टर से चरखारी पहुंचे डिप्टी सीएम का फूलमाला पहनाकर कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया, जहां उन्होंने पहले चरण में कल होने वाले मतदान में 11 बजे तक सभी सीटों पर बीजेपी की जीत का दावा तक कर डाला है और कहा है कि भाजपा की डबल इंजन सरकार में प्रदेश का चहुमुखी विकास हुआ है तो बुंदेलखंड का अलग पैकेज से सरकार ने विकास किया। इसी विकास से जनता प्रभावित है और नगर निकाय में बीजेपी की ही जीत होगी।
प्रचंड बहुमत से जीत रहे हैं। यहाँ आने के बाद ये आम जनता से जो हमारी भेंट हुई है, मुलाकात हुई है, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की गरीब कल्याण योजनाओं का जन जन तक पहुंचना और योगी जी के लाइन ऑर्डर की तारीफ पूरे प्रदेश की जनता कर रही है। बुंदेलखंड के चतुर्मुखी विकास के लिए हमारी सरकार अलग से पैकेज लगा करके काम कर रही है और हम लोगों को भरोसा दिलाते हैं, कमल को जिताइए। केंद्र का जो डेवलपमेंट की धनराशि है, जो प्रदेश की डेवलपमेंट की धनराशि है, हम बुंदेलखंड में धरातल पर उतार करके बुंदेलखंड के नगरों का चतुर्मुखी विकास करेंगे और इसको डेवलपमेंट के पैमाने पर नंबर 1 पर लाने का काम करेंगे। भारतीय जनता पार्टी हर जगह जीत रही है। कल मतदान है और मतदान के प्रथम पहर में ही आप देख पाएंगे कि टेलीविजन के माध्यम से 11 बजते बजते सभी प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी के एक तरफा जीत रहे होंगे। भारतीय जनता पार्टी की पूरे प्रदेश में लहर चल रही है।
बिजनौर जिले में दवाइयों के नमूने जांच में नकली और फेल साबित हो रहे हैं। सत्र 2022 से 23 में बिजनौर में 24 दवाइयों के नमूने जांच में फेल पाए गए हैं। इनमें ब्रांडेड कंपनियों में निर्मित एंटीबायोटिक दवाइयों के नमूने भी शामिल हैं। इन दवाइयों के नमूने फेल आए हैं। जिले में अलग अलग मेडिकल स्टोर से ब्रांडेड और अन्य कंपनियों से दवाइयों के नमूने लिए गए थे। फिलहाल इस पूरे मामले पर जांच की जा रही है।
अभी मैंने जनपद बिजनौर में जून 2022 में चार्ज लिया है। तब से मैंने सैंपलिंग करीब 200 सैंपल उठा लिया हूँ नमूने जांच के लिए। करीब 10 हमारी नकली आई हुई हैं और 12 हमारे अधोमानक पाई गई हैं और जिसमें कि 2 मिसब्रांडेड हैं। इतनी दवाइयाँ पाई गई हैं। 2 के खिलाफ मैंने अभी मुकदमा दायर कर दिया सीजीएम कोर्ट में और 4 पे तैयारी मेरी मुकदमा तैयार हो गया है। प्लस 2 जो नकली दवाइयाँ थी इन पर भी मैंने मुकदमा कोर्ट में दायर कर दिया है। शेष रही गई दवाइयों पर मैं विवेचना कंप्लीट कर लिया हूँ। बाहर की कंपनियाँ हैं, ज़्यादातर हरिद्वार, गुजरात और हिमाचल प्रदेश की कंपनियाँ हैं, तो इन पर तुरंत मुकदमा तैयार किया जा रहा है।
फर्रुखाबाद नगर निकाय चुनाव में भाजपा प्रत्याशी के समर्थन में जनसभा को संबोधित करने आए सूबे के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य विरोधियों पर जमकर बरसे। उन्होंने कहा कि भाजपा का कमल खिलेगा, विरोधियों की जमानत जब्त होगी, अब हम सबको ट्रिपल इंजन की सरकार बनानी है। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के मंच पर सपा नेता महेंद्र कटियार और उनके भाई पूर्व ब्लॉक प्रमुख अखिलेश कटियार और तमाम लोग मौजूद रहे। दहेज की मांग पूरी न होने से नाराज ससुराल पक्ष के लोगों ने एक विवाहिता को जहरीला पदार्थ देकर मौत के घाट उतार दिया। इतना ही नहीं, हत्या को आत्महत्या का रूप देने के लिए ससुराल पक्ष के लोगों ने उनको एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया, जहां पर डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना की सूचना जब मृतका के परिजनों को लगी तो परिजनों ने जमकर हंगामा काटा। तभी तत्काल पुलिस मौके पर पहुंची है, परिजनों को समझाया, ससुराल पक्ष के 2 लोगों को हिरासत में लिया है। बाद में पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भेज दिया। रायबरेली में निकाय चुनाव को लेकर पोलिंग पार्टियां रवाना हो गई हैं। जिले की सभी 9 नगर पंचायतों के लिए संबंधित तहसील से पार्टियां मौके पर रवाना हुई, जबकि रायबरेली नगर पालिका परिषद के लिए गौरा बाजार स्थित आईटीआई ग्राउंड से पार्टियों के जाने का सिलसिला जारी रहा। जिला विकास अधिकारी पूजा यादव ने बताया कि नगर पालिका परिषद में कुल 205 बूथ हैं, जिसके लिए 205 पार्टियां रवाना हो गई हैं, जबकि 10 पार्टियों को रिजर्व में रखा गया है। उन्होंने कहा कि इस दौरान मतदान कर्मियों की सभी सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए उनकी सुरक्षा के भी पूरे इंतजाम कर दिए गए हैं।
सर, कल वोटिंग है, कितने सेंटर्स बनाए गए हैं, उन सेंटरों की सुरक्षा के लिए क्या उपाय किए गए हैं?
देखिए, पूरे जनपद में 104 सेंटर हैं, जिसमें हमारे हाइपर सेंसिटिव प्लस कैटेगरी के 12 हैं पूरे जनपद में और सेंसिटिव 10 हैं और बाकी।
कानपुर में 100 से ज्यादा ट्रेनों में लूटपाट करने वाले 4 शातिर लुटेरों को जीआरपी ने गिरफ्तार किया। लुटेरों के पास से सोना, चांदी, मोबाइल और नकदी समेत 5,30,000 का माल बरामद हुआ है। लुटेरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जीआरपी कानपुर ने जेल भेज दिया।
देखिए, विगत दिनों रेलवे में हुई चोरियों के अनावरण के लिए उच्चाधिकारीगण के निर्देश पे और पुलिस अधीक्षक प्रयागराज रेलवे श्री अष्टभुजा प्रसाद सिंह साहब, जो हमारे पुलिस अधीक्षक कप्तान साहब हैं, उनके निर्देश पे एक टीम का गठन किया गया था, जो उप निरीक्षक दिवाकर पांडे के उसमें काम कर रहा था। और टीम द्वारा जो है कल 4 अभियुक्तों को, दीपक सहित 4 अभियुक्तों को पकड़ा गया है, जिसमें गैंग लीडर दीपक है। और इन लोगों ने रेलवे स्टेशन कानपुर और चलती हुई ट्रेनों में चोरियों का अंजाम दिया है। इनके पास से सोने चांदी के जो आभूषण है जो चोरी गए थे वो, और एक मोबाइल फोन बरामद हुआ है।
और अब खबर चंपावत जिले के सीमांत टनकपुर से है, जहां इन दिनों शारदा वन रेंज के अंतर्गत आने वाली शारदा नदी से खनन का कारोबार चल रहा है। शारदा रेंज में लगभग 400 के आसपास वाहनों द्वारा प्रतिदिन खनन किया जाता है। खनन की पूरी जिम्मेदारी वन निगम हल्द्वानी वन विभाग की है। कुछ शिकायतों के कारण 4 दिनों से लगातार शारदा खनन क्षेत्र में त्वरित प्रतिक्रिया दल द्वारा खनन पर चल रहे सभी वाहनों की रॉयल्टी की जांच की जा रही है। आपको बता दें कि शारदा खनन क्षेत्र टनकपुर से लगातार शिकायतों के बाद डीएफओ हल्द्वानी और वन क्षेत्राधिकारी त्वरित प्रतिक्रिया दल के निर्देशानुसार शारदा खनन क्षेत्र में क्यूआरटी द्वारा लगातार जांच की जा रही है। मीडिया से रूबरू होते हुए देवीदत्त जोशी वन दारोगा त्वरित प्रतिक्रिया दल हल्द्वानी के द्वारा बताया गया है कि इस खनन क्षेत्र से लगातार शिकायतें मिल रही थी, इसके आधार पर जांच की जा रही है।
हम पहले अप्रैल से लगातार चेकिंग कर रहे हैं आरबीएम की और ये शारदा खनन क्षेत्र की, और यहाँ पर जो भी हमारे द्वारा जांच कार्य किया जा रहा है तो जांच कार्य में आरबीएम सही पाया जा रहा है।
नहीं।
हमें तो इस नहीं मिली सर गाड़ी, ऐसी गाड़ी कोई भी हमें नहीं मिली है। जो भी हमें मिली है रॉयल्टी की गाड़ियाँ मिली हैं और रॉयल्टी हमारे द्वारा चेक बरोबर लगातार की जा रही है। सूर्योदय मतलब ये होता है इनका 8-9 बजे से इनका चल जाता है, वही हम 6, 6:30 बजे तो रहते हैं। ये त्वरित अनुक्रिया दल है, ये कहीं भी कभी भी मतलब जो है छापा मार के रूप में आती है और इसी रूप में हम यहाँ आए हैं छापा मारने के लिए।
बीजेपी विधायक टीराम पर आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप लगा है। बीजेपी विधायक टीराम का स्कूल में टैबलेट बांटने का वीडियो वायरल हो रहा है। सरनाथ स्थित बोधिसत्व स्नातकोत्तर महाविद्यालय में टैबलेट विधायक टीराम बांट रहे हैं। वीडियो में बच्चों को टैबलेट बांटते हुए वो कैमरे में कैद हुए हैं। सोशल मीडिया पर फिलहाल ये वीडियो तेजी के साथ वायरल हो रहा है। वाराणसी के अजगरा विधानसभा से विधायक हैं टीराम।
सितारगंज में खोखा फल व्यापारियों ने वेंडर सूची में नाम दर्ज करने की मांग को लेकर चेयरमैन को पत्र सौंपा है। पालिका अध्यक्ष हरीश दुबे को ज्ञापन देकर मांग की है कि वेंडर कमेटी में मीना बाजार के वेंडरों को भी सदस्य बनाया जाए। मीना बाजार के वेंडरों का कहना है कि अभी बहुत सारे ऐसे वेंडर हैं जिनका वेंडर सूची में नाम दर्ज नहीं हो पाया है। इस तरह के वेंडरों को चिन्हित करके उनके नाम भी सूची में दर्ज कराया जाए। पालिका अध्यक्ष हरीश दुबे ने उन्हें आश्वासन दिया, उनकी मांगों को अनदेखा नहीं होने दिया जाएगा। सूची से जो वेंडर्स छूट गए हैं उन्हें सूचीबद्ध करके उनके नाम भी शामिल किए जाएंगे।
आज मीना बाजार के बहुत सारे वेंडर्स अपनी मांगों को लेकर आए थे। उनका ये कहना था कि हम लोगों को जो है कि वेंडर्स कमेटी जो बनाई गई है उसमें सदस्य बनाया जाए, तथा उनका ये भी कहना था कि बहुत सारे वेंडर्स ऐसे हैं जो वेंडर्स सूची बनाई गई है उसमें सूचीबद्ध नहीं हुए हैं, बहुत सारे वेंडर्स छूट गए हैं और उन लोगों को भी शामिल किया जाए। तो मैंने ईओ महोदय को, जो कि उस वेंडर्स कमेटी के अध्यक्ष भी हैं, मैंने उनको कह दिया है और वो निश्चित रूप से जो है कि अगली जो वेंडर्स कमेटी होगी इन लोगों की मांगों को रखा जाएगा, अनदेखा नहीं किया जाएगा।
सितारगंज की तस्वीरें आप देख रहे हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर जो फल व्यवसायी हैं उन्होंने चेयरमैन को एक मांग पत्र भेजा है। उनका कहना है कि जो फल व्यापारी हैं वो वेंडर सूची में उनका नाम दर्ज नहीं है, तो उनका नाम दर्ज होना चाहिए। आपको बता दें कि पालिका अध्यक्ष हरीश दुबे को ज्ञापन देकर मांग की गई है कि वेंडर कमेटी में मीना बाजार के वेंडरों को भी सदस्य बनाया जाए। मीना बाजार के वेंडरों का ये कहना है कि अभी बहुत सारे ऐसे वेंडर हैं जिनका वेंडर सूची में नाम दर्ज नहीं हो पाया है। इस तरह के वेंडरों को चिन्हित करके उनके नामों की भी सूची बनाई जाए और इस लिस्ट में उनका नाम दर्ज कराया जाए। पालिका अध्यक्ष हरीश दुबे ने उन्हें आश्वासन दिया है, उनकी मांगों को अनदेखा नहीं होने दिया जाएगा। और इसी बीच एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है, ये बड़ी जानकारी इस वक्त की मिल रही है लखनऊ से। लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर, वीआईपी गेस्ट हाउस के पास सरकारी इमारत गिरी है। बड़ी जानकारी इस वक्त की लखनऊ से मिल रही है। सर्वेंट क्वार्टर गिरा है, कई लोगों के दबे होने की आशंका बताई जा रही है। बिल्डिंग के अंदर का हिस्सा पूरी तरह से धंस चुका है। हजरतगंज के डाली बाग का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। लखनऊ से इस वक्त की हम बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर वीआईपी गेस्ट हाउस के पास सरकारी इमारत गिर गई है और इसमें कई लोग दबे होने की आशंका बताई जा रही है। वीआईपी गेस्ट हाउस के पास ये सरकारी इमारत गिरी है।
सर्वेंट क्वार्टर ये बताया जा रहा है। कई लोगों के दबे होने की आशंका है। बिल्डिंग के अंदर का हिस्सा पूरी तरह से धंस चुका है। पूरा मामला हजरतगंज के डालीबाग का बताया जा रहा है। लखनऊ से बेहद ही दुखद खबर ये सामने आ रही है, जहां पर वीआईपी गेस्ट हाउस के पास सरकारी इमारत गिरी है जो कि सर्वेंट क्वार्टर है। कई लोगों के दबे होने की आशंका बताई जा रही है। बिल्डिंग के अंदर का हिस्सा पूरी तरह से धंस चुका है। हजरतगंज के डालीबाग का ये पूरा मामला है। फिलहाल रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है, मौके पर टीमें तैनात हैं। लखनऊ से बड़ी जानकारी इस वक्त की वीआईपी गेस्ट हाउस के पास। और ज्यादा जानकारी के साथ मेरे सहयोगी नदीम खान मेरे साथ लखनऊ से फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। नदीम, क्या कुछ जानकारी मिल रही है? बड़ा मामला, दुखद मामला।
बिल्कुल, आपको बता दें जिस तरह से ये हजरतगंज का मामला है, क्वार्टर जो था वो गिर गया है। हालांकि अभी 3 लोगों को सही सलामत निकाल लिया गया। हालांकि एक महिला जो है अभी वो एक महिला फंसी हुई है, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, पुलिस बल मौके पर मौजूद है, तो फायर ब्रिगेड की गाड़ियां भी मौके पर आ चुकी हैं। अभी तक एक महिला जो दबी हुई है उसको रेस्क्यू ऑपरेशन के साथ निकाला जा रहा है। पुलिस बल मौके पे मौजूद है। वीआईपी गेस्ट हाउस के पास ये सरकारी इमारत है जो गिर गई है, उससे अभी 3 लोगों को सही सलामत निकाला गया है, उनको इलाज के लिए भेज दिया गया है नजदीकी अस्पताल के लिए। और वहीं अगर बात कर ले तो अभी मौके पे पुलिस मौजूद है। एक जो महिला है वो अभी फंसी पड़ी है, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी।
नदीम, कितने लोग इस मलबे में दबे हुए थे और कितने लोग घायल बताए जा रहे हैं? किनकी हालत गंभीर है?
देखिए, 4 लोगों की सूचना मलबे में दबे होने की मिली थी, जिसमें से 3 लोगों को सही सलामत निकाल लिया गया है। अभी एक महिला जो है वो दबी हुई है, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, टीम मौके पर लगी हुई है, निकालने में सफलतापूर्वक हासिल कर रही है। मौके पर टीम लगी हुई है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो पुलिस बल भी मौके पे मौजूद है, 2 फायर ब्रिगेड की गाड़ियां आ चुकी है, एम्बुलेंस भी मौके पे मौजूद है। यहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है।
नदीम, अधिकारी क्या कुछ कह रहे थे? आप बता रहे हैं कि 4 लोग दबे हुए थे, 3 को सकुशल निकाल लिया गया है, लेकिन एक महिला की हालत गंभीर है जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है। लेकिन अधिकारी क्या कुछ कह रहे हैं? क्या ये जो इमारत है वो जर्जर हो चुकी थी या कोई और वजह?
देखिए, जो इमारत ये गिरी है, जिस तरीके से अधिकारी से अभी कोई संपर्क हमारा हो नहीं पाया है, जिस तरीके से यहाँ जो लोग रहते हैं उनका साफ तौर पे ये कहना है कि जो जोरदार बारिश हो रही थी उससे जो इमारत है, पुरानी बिल्डिंग है, हालांकि ये।
ठीक है नदीम, यहाँ पे मैं आपको रोकूंगी, आप मेरे साथ बने रहिए। तस्वीरें आपको दिखा रही है, रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। बताया जा जैसे कि मेरे सहयोगी ने बताया कि 4 लोग मौके पर इस मलबे में दब गए थे, उन लोगों को बाहर निकाला गया है, लेकिन एक महिला की हालत गंभीर बताई जा रही है। ये वो इमारत है, अगर तस्वीरों को आप देखेंगे तो इमारत पूरी तरह से जर्जर हो चुकी है। अधिकारी मौके पर पहुंचे हुए हैं, कुछ भी कहने के लिए तैयार नहीं है। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर पहुंची हुई है। जो लोग यहां दबे हुए थे उन लोगों को तुरंत निकाला गया है। 3 की हालत ठीक बताई जा रही है, सकुशल है, लेकिन एक महिला की हालत गंभीर बताई जा रही है। फिलहाल उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पूरा मामला जो है वीआईपी गेस्ट हाउस के पास का बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि सर्वेंट क्वार्टर की इमारत थी जो कि गिर गई है और कई लोग इसमें दबे हुए थे। फिलहाल सभी को बाहर निकाल लिया गया है। एक महिला की हालत गंभीर है जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है, लेकिन अधिकारी इस पर अभी कुछ भी बोलने के लिए तैयार नहीं है। नदीम, अगर तस्वीरों की मैं बात करूं तो तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि जो इमारत है पूरी तरह से जर्जर हो चुकी है।
हाँ बिल्कुल, आपको बता दें जिस तरीके से जो इमारत है ये पुरानी इमारत है, सरकारी इमारत है। यहाँ पे आपको बता दें जो सरकारी ड्राइवर होते हैं वो यहाँ पे अपनी परिवार के साथ रहते हैं। हालांकि जो इमारत है वो पूरी तरीके से चरमराई हुई दिख रही है। इस समय जो भारी बारिश लखनऊ में हुई उसके वजह से बताया जा रहा है जो यहाँ के लोग हैं उनका कहना कि ये है कि यहाँ पे जो लोग रहते हैं उनका कहना यही है कि जो इमारत गिरी है, हालांकि ये इमारत जो गिरी भारी जो बारिश हुई है आज उससे इमारत गिरी है, लेकिन साफ तौर पे आपको ये बता दें कि रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। मौके पे 3-4 फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पे आ चुकी हैं, पुलिस बल भी मौके पर मौजूद है, लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। एक महिला जो अभी है उसको निकालने की कोशिश की जा रही है। हालांकि अभी देखना ये होगा कि वो महिला किस तरीके से निकलती है। अभी कुछ निकल के सामने नहीं आया। 3 लोगों को साकुशल बाहर निकाला जा सकता है। उन लोग
नदीम, क्या फिलहाल हालातों पर काबू पा लिया गया है?
देखिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, फायर ब्रिगेड की 3 से 4 गाड़ियां मौके पे आ चुकी हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। महिला को निकाला जा रहा है, निकालने की कोशिश जो लोग हैं वो निकालने की कोशिश कर रहे हैं। मौके पे एम्बुलेंस भी आ गई। हालांकि जो महिला की चोट वोट
ठीक है नदीम, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। लखनऊ से बड़ी खबर आपको बता रहे थे, जहां पर सर्वेंट क्वार्टर गिर गया है, कुछ हिस्सा बिल्डिंग का गिरा है जिसमें कई लोग दबे हुए थे। हालांकि सभी सकुशल बताए जा रहे हैं। एक महिला है, उसकी हालत गंभीर बताई जा रही है। पुलिस मौके पर पहुंची, आला अधिकारी मौके पर पहुंचे हैं, फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर पहुंची है। राहत और बचाव का काम जारी है। फिलहाल के इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ।